दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर तेजी के साथ बढ़ रही है। सरकार के प्रतिबंधों के बाद भी देश में रविवार को करीबन साढ़े तीन लाख कोरोना के नए मामले सामने आए। वहीं सत्ताईस सौ सड़सठ लोगों की जान चली गई। महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे में अब तक सबसे ज्यादा 832 मौतों के साथ छाछठ हजार एक सौ उन्यासी लोग कोरोना से संक्रमित पाए गए हैं। हालांकि कोरोना के मामले कल की अपेक्षा आज कम मिले हैं, लेकिन मरने वालों की संख्या में इजाफा हुआ है। मद्रास हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस संजीव बनर्जी ने आज कोविड महामारी के बीच चुनावी रैलियों की इजाजत देने के लिए चुनाव आयोग की कड़ी आलोचना की। कोर्ट ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर के लिए चुनाव आयोग ही जिम्मेदार है, क्योंकि जहां-जहां चुनावी रैलियां हुई वहां कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए कोई जरूरी कदम नहीं उठाए गए। रैलियां होती रहीं और कोरोना बढ़ता गया। चीफ जस्टिस बनर्जी ने कहा कि आखिर इस महामारी को फैलाने वाले चुनाव अधिकारियों के खिलाफ हत्या का मामला क्यों नहीं दर्ज होना चाहिए। पश्चिम बंगाल में सातवें चरण का चुनाव चल रहा है। कुल आठ चरणों में होने वाले चुनाव का दो मई को रिजल्ट आएगा। आज सातवें चरण में कुल चौंतीस सीटों पर वोटिंग हुई। यहां कुल दो सौ चौरासी प्रत्याशी मैदान में हैं। चौंतीस सीटों में दक्षिण दिनाजपुर, कोलकाता साउथ, मालदा पार्ट वन, पश्चिम बर्धमान के साथ ही मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का वर्तमान विधानसभा क्षेत्र भवानीपुर भी शामिल है। निर्वाचन विभाग के अनुसार आज पचहत्तर दशमलव शून्य छह फीसदी वोटिंग हुई है। माइक्रोसॉफ्ट और गूगल ने भारत में कोरोना से लड़ाई में सहयोग का भरोसा दिलाया है। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई और माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नाडेला ने मदद का हाथ बढ़ाते हुए भारत को हर संभव सहायता देने की बात कही है। बता दें कि विश्व की इन दोनों सर्वोच्च कंपनियों के मुखिया सीईओ भारतीय मूल के हैं। दोनों ने अपनी कंपनियों की ओर से आरोग्य सेवाओं को मजबूत करने में मदद की पेशकश की है। दरअसल भारत में कोरोना की दूसरी लहर ज्यादा घातक बन गई है। कोरोना वायरस महामारी की दूसरी लहर के बीच एक दूल्हे को शादी करना उस वक्त भारी पड़ गया जब रिसेप्शन में सौ से अधिक लोग जमा हो गए। पुलिस ने इस मामले में दूल्हे और उसके पिता को गिरफ्तार कर लिया है। मामला पंजाब के जालंधर शहर का है, जहां वीकेंड लॉकडाउन के दौरान यह शादी चल रही थी। फिलहाल दूल्हा और उसका पिता ज्यादा लोगों के जमा होने की जानकारी नहीं होने की दुहाई देते रहे, लेकिन पुलिस ने मानने से इनकार कर दिया। दरअसल पंजाब में शादी में बीस से अधिक लोगों के शामिल होने की अनुमति नहीं है, फिर भी बारात में ज्यादा लोग आ गए।
मिजोरम के दक्षिणी इलाकों में 32 घंटों से लगी आग थमने का नाम नहीं ले रही है। अब उसकी लपटें नजदीक के जिले लुंगलेई और लांगतलाई तक पहुंच गई हैं। बताया जा रहा है कि आग शनिवार 24 अप्रैल की सुबह 7 बजे लगी और देखते ही देखते पहाड़ी इलाकों से होते हुए शहरी इलाकों तक पहुंच आई। फिलहाल मिजोरम सरकार की मांग पर एयरफोर्स के मिग हेलीकॉप्टर भेजे गए हैं। वहीं असम राइफल्स और बीएसएफ के सुरक्षा जवान भी आग बुझाने में जुट गए हैं। महाराष्ट्र में कोरोना महाप्रकोप के कारण चल रही ऑक्सीजन किल्लत के बीच आज गुजरात से 3 ऑक्सीजन टैंकर नवी मुंबई पहुंच गए। जामनगर के हाफा रेलवे स्टेशन से भेजे गए इन टैंकरों में कुल 45 टन ऑक्सीजन भरी हुई है, जिनमें से 2 टैंकर मुंबई के लिए जबकि 1 टैंकर पुणे के लिए भेजा जाएगा। आज इन टैंकरों को भारी सुरक्षा और सावधानी के बीच रेलवे से उतारा गया। अधिकारियों ने बताया कि टैंकर्स को मुंबई और पुणे भेजने के लिए ग्रीन कॉरिडोर बनाया जाएगा। जाहिर है ऑक्सीजन की कमी से जान गंवा रहे मरीजों के लिए ऐसे ऑक्सीजन टैंकर किसी संजीवनी से कम नहीं है। आज के बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, दीजिए हमें इजाजत, लेकिन दूसरी ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए TV1 India. नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।